Hello to all my viewers, मैं हर्ष आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ Harsh Classes में। तो आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे कि कोई भी संख्या है उसका वर्ग हम किस प्रकार से निकाल सकते हैं। मात्र दो सेकंड में हम उसका वर्ग किस प्रकार से नि, निकाल सकते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, trick number फर्स्ट हमारी क्या है कि ऐसी संख्या का वर्ग निकालना जिसका अंतिम अंक हमें क्या दे रखा हो, लास्ट डिजिट है उसकी, जो लास्ट अंक है उसका कितना होना चाहिए, पाँच। जिन संख्याओं में भी लास्ट में कितना दे रखा हो पाँच, तो उनका हम वर्ग किस प्रकार से निकाल सकते हैं। तो मान लीजिए हमारे पास संख्या है पच्चीस, हमें निकालना है पच्चीस का वर्ग। तो हम पच्चीस का वर्ग किस प्रकार से निकाल सकते हैं, बिना पच्चीस को पच्चीस से गुणा किए हम किस प्रकार से दो सेकंड में ही पच्चीस का वर्ग निकाल सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए ये पच्चीस है, तो पच्चीस यहाँ लास्ट में कितना है, पाँच, तो पाँच का वर्ग कितना हो जाएगा हमारे पास, पच्चीस। और यहाँ क्या लिख देना है, ये क्या बचा हमारे पास, दो, गुणा में कितना लिख देना है, उसके एक आगे, दो के आगे वाला क्या आएगा, तीन, गुणा में तीन लिख देना है। तो यहाँ पच्चीस का पच्चीस आ जाएगा हमारे पास, और ये कितना आ गया, दो तिया छः, और ये क्या आ गया हमारे पास, छः सौ पच्चीस। ये मैंने इसलिए लगाया है कि पाँच का वर्ग लिख दिया पच्चीस, उसके बाद में दो लिख करके दो के आगे का अंक क्या आएगा, तीन, तो दो तिया, यहाँ छः आ जाएगा, दो तिया छः और ये पच्चीस। उसके बाद में हमारा वर्ग क्या निकल आया, छः सौ पच्चीस। इसी तरह हम बहुत सी ऐसी संख्या हो, कोई भी चाहे संख्या हो, हम उसका वर्ग निकाल सकते हैं जिसके लास्ट में कितना हो, पाँच। अब जैसे मान लीजिए पिचहत्तर का वर्ग निकालना है, पिचहत्तर का वर्ग निकालेंगे तो यहाँ लास्ट का अंक कितना है, पाँच, पाँच का क्या हो जाएगा, पच्चीस। यहाँ है सात, सात के आगे क्या आएगा, अगला अंक, सात का अगला अंक आठ, सात अठे छप्पन, पच्चीस का पच्चीस, तो ये हमारे पास वर्ग क्या आ गया, छप्पन पच्चीस, छप्पन पच्चीस हमारा वर्ग हो गया। आप चाहे तो इसको आ, मतलब लिख करके ना करके, कई बार कैलकुलेशन करनी होती है तो हमें जल्दी जल्दी में हम अपने मन में ही इसको सॉल्व कर सकते हैं। आप कहेंगे कि ये दो ही अंकों वाले हैं, तो क्या हम इनसे तीन अंकों वाले वर्ग भी निकाल सकते हैं? तो बिल्कुल हम इसे तीन अंक वाले वर्ग भी निकाल सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमें दे रखा है एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस का पहला अंक क्या हो गया, पाँच, तो सेम वही लिखेंगे, पाँच का क्या लिख दिया, पच्चीस। अब दूसरा दो अंक जो आगे के दहाई और सैकड़ा वाले दो अंक हैं वो आ गए बारह, गुना में बारह का अगला अंक क्या होता है, तेरह, तो बारह को तेरह से गुना करते हैं तो हमारे पास आता है एक सौ छप्पन।
और ये हमारे पास था पच्चीस, तो इसका वर्ग क्या हो गया हमारे पास? एक सौ छप्पन पच्चीस। इस तरह से हम कोई भी अंक है उनका वर्ग इस प्रकार से मात्र दो सेकंड से, दो से तीन सेकंड में हम बहुत ही जल्दी से इसका वर्ग निकाल सकते हैं। तो मैं यहाँ कुछ क्वेश्चन लिख रही हूँ, जैसे कि मान लीजिए पैंतालीस का वर्ग, पैंसठ का वर्ग निकाल सकते हैं, पिचासी का वर्ग निकाल सकते हैं। तो आप सभी ये वर्ग निकाल के देखें और इन्हें अपने कमेंट बॉक्स में लिखें। मैं उस पर लाइक का बटन प्रेस करूँगी। जिस जिसने भी सही किए होंगे तो कमेंट्स में ज़रूर कमेंट्स कीजिएगा। तो इसी तरह नेक्स्ट बात करते हैं trick number सेकंड पे। तो पीछे की trick में हमने बात की किसी संख्या का वर्ग निकालना जिसका अंतिम अंक कितना हो, पाँच हो। इसके अलावा आप बात करेंगे कि जिसमें ऐसी संख्या का वर्ग निकालना जिसका अंतिम अंक कुछ भी दे रखा हो, तो हम किस प्रकार से निकालेंगे, आइए बात करते हैं। जैसे इसमें हम कोई भी अंक ले सकते हैं, जैसे मान लिए मैंने ले लिया फोर्टी सेवन, सैंतालीस का वर्ग हम किस प्रकार से निकालें, तो इसके लिए दो स्टेप होंगे। पहला स्टेप हमारा क्या होगा, अंतिम अंक जो इसका दे रखा है वो हमें कितना दे रखा है, उनचास, और ये जो चार है आगे लिखा हुआ है दहाई का अंक है चार, इसका वर्ग कितना होता है सोलह। ये हमने लिख दिया सबसे पहले। उसके बाद में दूसरे स्टेप में क्या करेंगे, स्टेप फर्स्ट में तो हमने ये कर दिया कि पहले का वर्ग लिख दिया, दूसरे का वर्ग लिख दिया। स्टेप सेकंड में जो सेकंड नंबर स्टेप है उसमें हम क्या करेंगे, जो ये चार है गुणा सात गुणा दो कर देंगे, ठीक है। सात चौका अट्ठाईस, अट्ठाईस दूना क्या आ गया हमारे पास, छप्पन। तो क्या करेंगे, सोलह उनचास जो हमने लिखा था और इसमें छप्पन को जोड़ देंगे। छप्पन को कहाँ जोड़ेंगे, जो ये वर्ग लिखा है हमने उसकी एक डिजिट को, एक अंक को छोड़ करके यहाँ हम क्या लिख देंगे, छप्पन। बस ये हमारा आंसर आ गया। इसको जोड़ लेंगे, नौ का नौ, छः और चार दस, छः और पाँच ग्यारह और एक बारह, और यहाँ क्या आ जाएगा हमारा बाईस सौ नौ। ये हमारा आ गया वर्ग, ठीक है। इस प्रकार से हम कर सकते हैं। अब मान लीजिए इससे इसी स्टेप को ध्यान में रखते हुए हम कोई भी एग्जाम्पल कर सकते हैं। मान लीजिए मैंने एक और एग्जाम्पल लिया, तो मैंने किया सॉल्व, एटी थ्री ले लिया मैंने, तिरासी, तिरासी का वर्ग निकालना है। तिरासी का वर्ग निकालने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो ये तीन है, तीन का वर्ग लिखेंगे नौ, लेकिन साथ में हमें क्या करना होगा, क्योंकि ये दो दो में होना चाहिए, दो अंकों में, तो यहाँ इसके आगे जीरो लगा लेंगे। यहाँ तो क्या पीछे क्वेश्चन में क्या था, सात का उनचास दो, दो अंकों में आ रहा था, लेकिन यहाँ तीन का वर्ग करेंगे तो नौ, एक ही अंक में आ रहा है, इसलिए इसके आगे क्या लगा लिया, जीरो। उसके बाद में आठ का वर्ग किया, आठ का वर्ग करेंगे तो कितना आ जाएगा, चौंसठ। स्टेप फर्स्ट हो गया हमारा।
उसके बाद में बात करते हैं स्टेप सेकंड की। स्टेप सेकंड में हमने क्या किया था, जो ये तीनों संख्याएं थी इनको आपस में गुणा कर दिया। आठ गुणा तीन गुणा दो, आठ तीन चौबीस, चौबीस दूना अड़तालीस, तो चौंसठ जीरो नौ और एक अंक को छोड़ करके यहाँ अड़तालीस लिख देंगे और हमारा आंसर आ गया। इसको जोड़ लेंगे, नौ आठ आठ और छः, अड़सठ नवासी, ये हमारा क्या आ गया, वर्ग आ गया। किसका, 83 का। इस तरह से हम किसी भी संख्या का वर्ग है उसको मात्र दो से लेके और तीन सेकंड में हम ज्ञात कर सकते हैं। I hope आप सबको ये वीडियो पसंद आ रही होगी। प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करें और आगे से आगे शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।